यार मैंने आपको बहुत से सीरियल किलर्स की कहानी सुनाई है और यकीन मानिए अभी बहुत सारी सुनानी बाकी भी है, लेकिन सच में जब मैं इस कहानी के ऊपर रिसर्च कर रहा था तो इसने मुझे अंदर तक हिट किया। जी हाँ, ये कहानी एक सीरियल किलर की है, लेकिन ये कोई आम सीरियल किलर नहीं था, ये एक डॉक्टर था। जी हाँ, एक डॉक्टर सीरियल किलर। अब डॉक्टर चाहे कोई भी हो, उसकी जो पहचान होती है समाज में वो बिल्कुल अलग होती है। सभी उस डॉक्टर की बात मानते हैं, सभी उसे बहुत इज्जत वगैरह देते हैं। तो ये भी एक डॉक्टर था, लेकिन एक सीरियल किलर डॉक्टर। वैसे तो इसने भी अपनी पहचान बहुत अच्छी बना रखी थी, लेकिन बंद दरवाजों के पीछे ये आदमी एक सनकी, एक झूठा, एक राक्षस, और अगर मैं इसे एक किलिंग मशीन का नाम दूं तो भी वो कुछ गलत नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है विकी और आज मैं आपके सामने कहानी रखूंगा harold shipman नाम के इस डॉक्टर की, जो कि एक सीरियल किलर था और इसने बंद दरवाजों के पीछे 260 से भी ज़्यादा पेशेंट्स को मौत के घाट उतार दिया। और जब इसकी सच्चाई दुनिया के सामने आई तो लोगों ने इसे डॉक्टर डेथ का नाम दिया। इस आदमी का जन्म 1946 में ब्रिटेन में हुआ। इसके दो भाई और थे, लेकिन हैरोल्ड अपनी माँ का सबसे पसंदीदा बच्चा था, इसलिए बहुत छोटी उम्र में ही उसकी माँ ने हैरोल्ड के दिमाग में ऐसी ऐसी बातें भरनी शुरू कर दी कि हैरोल्ड का दिमाग उसे पचा ही नहीं पाया। वो उसे समझाती थी कि तुम सबसे ऊपर हो, तुम कुछ भी कर सकते हो, और यहीं से शुरुआत हुई थी इस आदमी के राक्षस वाले दिमाग की। ये व्यक्ति दुनिया को तो यही दिखाता कि वो सबसे हंसकर बोलता है, सभी से उसका बहुत अच्छा रिश्ता है, लेकिन अंदर से ये व्यक्ति कुछ और ही था। लेकिन जब इस लड़के की उम्र टीनेज में आई, यानी कि तकरीबन 16-17 साल की हुई, तो इसके माँ, जिसे ये सबसे ज़्यादा चाहता था, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा केयर उसकी करता था, तो डॉक्टर्स ने उसकी माँ के शरीर में कैंसर होने की शिकायत हैरोल्ड और उसकी माँ को दोनों को ही बता दी। ये बात सुनकर हैरोल्ड अपनी माँ का और ज़्यादा ख्याल रखने लगा और जब भी वो अपनी माँ को डॉक्टर के पास लेकर जाता तो वो डॉक्टर के बिल्कुल साइड में खड़ा हो जाता और देखता रहता कि डॉक्टर उसकी माँ के साथ क्या-क्या कर रहे हैं। अब डॉक्टर्स का तो काम है दवाई देना, और दवाई के रूप में वो उसकी माँ को मॉर्फिन का इंजेक्शन देने लगे। और जैसे ही उसकी माँ के शरीर में मॉर्फिन का इंजेक्शन लगाया जाता, उसकी माँ तो आराम से अपने सारे दुख दर्द भूल कर सो जाती, लेकिन यहाँ हैरोल्ड बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता। अब मैंने आपको इस मॉर्फिन वाले इंजेक्शन की जो बात बताई है, इसे अपने दिमाग में बना कर रखिएगा, क्योंकि अब ये जो आगे वीडियो चलेगी पूरी, ये इसी के आसपास घूमेगी। जी हाँ, अब मैं आपको इसका एक बहुत ही काला सच बताने वाला हूँ। जिन लोगों ने हैरोल्ड के दिमाग पर या फिर उसके जीवन पर रिसर्च करी, उन्होंने कहा कि यही वो टाइम था जब हैरोल्ड का जो दिमाग है वो अंदर से एक हत्यारा बन चुका था। जी हाँ, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, एग्जैक्ट मुझे तो क्या किसी को भी नहीं पता, मैंने बहुत ढूंढा, लेकिन हाँ कहते हैं कि 17 साल की उम्र के आसपास, जब हैरोल्ड की 17 साल की उम्र थी, तो उसकी माँ वही कैंसर की वजह से उसे छोड़कर, उसे तो क्या दुनिया से ही छोड़कर चली गई। जिसके बाद ये जो सदमा था वो उसके अंदर ही बैठ गया। लेकिन यहाँ उसने ठान लिया था कि वो भी अब डॉक्टर बनकर रहेगा और उसने अपनी आगे की पढ़ाई जारी रखी। तकरीबन 19 साल की उम्र में उसे अपनी ज़िंदगी का प्यार मिल गया, यानी कि उसे अपनी पत्नी मिल गई और दोनों ने शादी कर ली, जल्दी ही शादी कर ली थी और इन दोनों से उनको चार बच्चे हुए। और तब आया साल उन्नीस सौ चौहत्तर का समय जब हेरोल्ड फाइनली अपनी पढ़ाई पूरी कर चुका था और उसने अब डॉक्टर की प्रैक्टिस करना शुरू किया। वो जगह थी टॉड मॉर्टन यॉर्कशायर की, जहां पर हेरोल्ड जो है वो अपने डॉक्टर की प्रैक्टिस करता था और यहीं पर अब हालात बहुत ज़्यादा डरावने होने वाले थे। और यहीं पर रहते हुए उसने पता नहीं क्यों पर सिर्फ बूढ़े लोगों को ही टपकाने का प्लान बना लिया था। जी हाँ, यहाँ पर प्रैक्टिस करते हुए उसने खुद के बयानों में अपने बताया कि तकरीबन सत्तर साल की एक महिला थी जिसका नाम एवा लेओन्स था। उसे उसने सबसे पहले अपना शिकार बनाया था और उसकी ही उसने सबसे पहले जान ली थी। अब महिला सत्तर साल की थी तो थोड़ी बहुत जांच उसकी जरूर की जाने वाली थी। जी हाँ, पुलिस ने अपनी जांच शुरू करी और अब पुलिस वालों ने जांच के एंगल वही अपने आमतौर पर हत्या वाले और हत्या में क्या हथियार इस्तेमाल किया गया है वो उनको कभी मिलने वाला था ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर हेरोल्ड ने उस बूढ़ी औरत को पैथाडीन नाम की एक बहुत ही जानलेवा दवाई की भारी डोज उस महिला के शरीर के अंदर डाली थी, जो कि दिखने वाली तो थी नहीं। कमाल की बात यह थी कि पैथाडीन नाम की ये दवाई खुद हेरोल्ड भी बहुत थोड़ी थोड़ी मात्रा में लिया करता था। आज का टाइम ऐसा है कि अगर ये दवाई कोई डॉक्टर किसी पेशेंट को दे दे तो ऑब्वियसली उस डॉक्टर की नौकरी जाना तय है, लेकिन तब के टाइम पर ऐसा कुछ नहीं था। उसने आगे भी जान लेने का सिलसिला जारी रखा और जैसे जैसे उसकी जान लेने की जो शक्ति थी वो बढ़ती गई और पुलिस को इसके बारे में पता लगता गया। पुलिस भी क्या करती, डॉक्टर है यार, कोई कोई उसे क्या ही कुछ बोल पाएगा। सो जैसे ही पुलिस उसे पकड़ती उस पर थोड़ा बहुत फाइन चार्ज होता, उसे एक दो दिन सुधार गृह में रखा जाता और वापस वो फ्री हो जाता अपने नए शिकार के लिए। यहाँ अपने कुछ शिकार करने के बाद ये बंदा हाइडे नाम की एक नए शहर में शिफ्ट हो गया और वहां इसने डोनीब्रोक मेडिकल सेंटर में एक नहीं दो नहीं बल्कि पूरे बीस सालों तक काम किया और यहाँ भी उसका अंदर का राक्षस शांत नहीं हुआ और सिर्फ इसी हॉस्पिटल में रहते हुए उसने कुल इकहत्तर पेशेंट्स की जान ली और हाँ, उसे फिर भी कभी पकड़ा नहीं गया। और तब आया सन उन्नीस सौ तिरानवे का समय जब इसने खुद का ही हॉस्पिटल खोलने का सोचा। अब सोचकर देखिए, वो औरों के हॉस्पिटल में रहते हुए इतने कांड कर सकता था और अब खुद का खोल लेगा तो वो तो वहाँ का राजा है, वो वहाँ चाहे कुछ भी करे कोई उसे कुछ कहने वाला ही नहीं है। और इसी वजह से उसने अपने इस घिनौने काम को करने की स्पीड और तेज कर दी। लेकिन यहाँ पर इसने एकदम से स्पीड नहीं बढ़ाई, बल्कि उसने पहले वहाँ लोकल लोगों का विश्वास जीता। जी हाँ, तकरीबन तीन हज़ार पेशेंट्स ऐसे थे जो उसके रेगुलर कस्टमर बन चुके थे। वो उन्हें अपने पास बुलाता, रेगुलरली बुलाता था और उनकी जो पर्चेज वगैरह थी उनको देखता, बहुत अच्छे से ट्रीट करता और उनमें से ही उसने अपने शिकारों को छांटना शुरू कर दिया। ये विश्वास उसने इसलिए बनाया था कि अगर कभी उसका भांडा फूट भी जाए तो पुलिस जब लोगों से पूछताछ करेगी तो सभी उसके बारे में अच्छा ही बताएं। ये बंदा हर रोज सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक वगैरह पर निकलता था और जैसे ही निकलता तो लोग उसे सामने से विश वगैरह करते। सभी लोग यही समझते थे कि देखो कितना बढ़िया डॉक्टर है, अपने परिवार को कितने अच्छे से संभाला हुआ है, अपना हॉस्पिटल कितने सही से चला रहा है, लेकिन अंदर का सच किसी को नहीं पता था। कुछ लोग जो इस डॉक्टर के पास ओपीडी वगैरह लेने आते थे, मतलब अपना रेगुलर चेकअप ही करवाने आते थे, उनके शरीर में उनको भी पता है कोई बीमारी नहीं है। अगर आप भी देखेंगे तो भी बेशक वो आपको दिखाई बूढ़े देंगे, लेकिन आप कहेंगे कि हाँ ये बूढ़ा तो बिल्कुल फिट है। तो ऐसे लोगों को डॉक्टर जब वो मिलता तो उनकी वो पर्ची में बहुत सारी बीमारियां लिख देता और कहता कि हाँ तुम्हें ये भी बीमारी है, तुम्हारी ये चीज़ कम है, तुम्हारी ये चीज़ ज़्यादा है, और फिर उन्हें अंत में दवाई के तौर पर बहुत तगड़ी मात्रा में डाइमॉर्फिन लेने को कहता। जी हाँ, ये वही दवाई थी जो कुछ सालों पहले उसकी माता पर डॉक्टर्स ने इस्तेमाल की थी। ये दवाई लेते ही तो लोग तुरंत मरने वाले थे और वो जैसे ही उन लोगों को दवाई या तो हॉस्पिटल में देता, वो हॉस्पिटल में दम तोड़ देते, और कुछ लोगों को वो पर्ची में लिख कर दे देता और साथ में उनके अंदर डाल देता, थैली में डाल देता और कहता कि घर जाकर ले लेना, अभी ले लेना। और जैसे ही वो दवाई लेते तुरंत एक या दो घंटे में उनकी मौत निश्चित थी। हैरोल्ड के खुद के बयानों के मुताबिक उसने अपने खुद के हॉस्पिटल में रहते हुए 44 आदमी और 171 औरतों की जान ली। जी हाँ, इसमें सबसे उम्रदराज औरत तिरानवे साल की थी और सबसे छोटा व्यक्ति जो कि एक आदमी था उसकी उम्र सिर्फ 41 सालों की थी। हैरोल्ड का सब कुछ मस्त चल रहा था। जब ऐसी मौतें होती तो लोग बहुत नॉर्मल इसे मान रहे थे और पुलिस भी इस पर शक नहीं कर रही थी क्योंकि उम्र हो चुकी थी, ये बूढ़े लोगों को ही ज़्यादा टारगेट कर रहा था, तो इस पर कोई शक की चांस ही नहीं बन रहा था। इतना ही नहीं, वो जिस भी व्यक्ति की जान लेता तो उसके घर पर यानी कि उसकी श्रद्धांजलि सभा में जब वो जाता तो जाकर उनके घर वालों को ये बोल कर आता कि तुम इसका ऑटोप्सी या फिर पोस्टमार्टम वगैरह मत करवाना, वरना तुम्हारा ही दिल और टूटेगा, क्योंकि जब इसे डॉक्टर ऑपरेशन वगैरह करेंगे, इसका चीरफाड़ करेंगे इसकी, और वो तुमको चीरफाड़ करा हुआ शव वापस देंगे तो तुम उसे कैसे देखोगे। ये सब बोलकर वो उनके घर वालों को भी डरा देता ताकि वो इसका पोस्टमार्टम या फिर ऑटोप्सी भी ना करवाएं। ये सब बहुत मज़े से चल रहा था, लेकिन तब आया साल उन्नीस सौ अठानवे का समय, जब ब्रिटेन की नेशनल डॉक्टर्स अथॉरिटी ने ये पाया कि देश के सभी बाकी के जितने भी हॉस्पिटल्स हैं वो एक तरफ और हैरोल्ड का एक अकेला हॉस्पिटल एक तरफ। जी हाँ, बाकी सभी के तुलना में हैरोल्ड वाले हॉस्पिटल में दस गुना ज़्यादा मौतें हो रही थी। और यहीं से वहाँ के अधिकारियों को हैरोल्ड के इस हॉस्पिटल पर शक होने लगा। वो सोचने लग गए कि कैसे एक अकेले हॉस्पिटल में इतनी ज़्यादा मौतें हो सकती हैं, कैसे इतना बड़ा कोइंसिडेंस इस छोटे से हॉस्पिटल में हो सकता है, इतना बड़ा तो ये हॉस्पिटल भी नहीं था, तो इतना बड़ा कोइंसिडेंस यहाँ कैसे बन रहा है। जिसके बाद इसकी सूचना पुलिस को दी गई और पुलिस ने जांच शुरू की। अब आपको यहाँ लग रहा होगा कि अब तो इस आदमी का भांडा फूट जाएगा और ये सब कुछ यहीं रुक जाएगा, लेकिन आप गलत हैं, क्योंकि जैसे ही पुलिस की टीम और जांच अधिकारियों की टीम हैरोल्ड के हॉस्पिटल में जांच करने के लिए पहुंची तो उन्हें वहां कुछ भी अजीब नहीं मिला। जी हां, सभी के सभी रिकॉर्ड्स खंगाले गए, लेकिन वहां कुछ अजीब नहीं मिला। अब मैं आपको यहां बता दूं कि हैरोल्ड एक बहुत ही चालाक आदमी था। जी हाँ, वो जैसे ही कोई भी आदमी उसके पास इलाज करवाने के लिए आता तो वो तुरंत उसको एक रिकॉर्ड बनाना उसका स्टार्ट कर देता। जी हाँ, उसका एक रिकॉर्ड बना लेता और उसमें रिकॉर्ड में चढ़ाने लगता कि तुमको तो ये बीमारी भी है, तुमको ये बीमारी भी है, जिससे पहले ही बंदा तो अंदर से डर ही जाता। साथ ही वो एक पक्का रिकॉर्ड भी बनाता जा रहा था कि इस बंदे को ये बीमारी है। उसका कुछ दिन तक इलाज करने के बाद फिर फाइनली वो उसको डाइमॉर्फिन की डोज दे देता और वो बंदा मर जाता और अंत में लिख देता कि इस बंदे की मौत इस बीमारी की वजह से हुई है। वो डॉक्टर है, वो कुछ भी लिख सकता है। अब हम आम आदमियों को तो डॉक्टर की लैंग्वेज पता नहीं, वो जैसा कहेंगे हम तो मान लेंगे। और इसी बात का फायदा हैरोल्ड जो है वो बहुत लंबे समय से उठाता रहा था। पर मुझे यह समझ नहीं आया कि इतना सब कुछ जब वहाँ की जांच एजेंसियों को पता चल चुका था तो क्यों एक बार उसकी बैकग्राउंड को चेक नहीं किया गया। जी हाँ, उसकी अगर बैकग्राउंड को चेक कर लिया जाता तो जरूर उसका भांडा वहाँ फूट सकता था, लेकिन वहाँ नहीं किया गया। खैर, अब फिर से हैरोल्ड अपने इस काम को करने के लिए फ्री था, लेकिन अगली बार उसकी किस्मत ने साथ नहीं दिया। जी हाँ, अब की बार उसने एक बहुत ही बड़ी मुर्गी पर हाथ मारा और ये बड़ी मुर्गी थी इस शहर की पुरानी मेयर जिसका नाम कैथलीन ग्रंडी था और उसकी उम्र इक्यासी साल की थी। ये महिला दिखने में इतनी फिट थी कि पूरा शहर उसकी इस उम्र में फिटनेस की मिसाल देता था। जी हाँ, ये दिखने में कहीं से भी ऐसी नहीं लगती थी कि इसकी उम्र इक्यासी साल की होगी। और फाइनली तेईस जून उन्नीस सौ अट्ठानवे के दिन ये महिला हैरोल्ड के पास ओपीडी लेकर रेगुलर चेकअप के लिए पहुंची, लेकिन जैसे ही वो वहां से दवाइयां लेकर अपने घर गई तो अगले ही दिन वो अपने कमरे में मरी हुई पाई गई। अब यहाँ पर किसी को शक भी नहीं हुआ कि इक्यासी साल की हो चुकी थी, दिखने में बाहर से फिट थी, क्या पता अंदर कोई बीमारी हो, इसलिए किसी ने भी शक नहीं किया और सभी उसके मौत पर दुख मनाने के लिए उसके घर भी पहुंच गए। लेकिन यहाँ सिर्फ एक छोटी सी चीज़ थी जिसने इस पूरी गेम को बदल दिया, और वो चीज़ थी कैथलीन ग्रंडी की वसीयत। जी हाँ, अब आमतौर पर आप या फिर जो भी कोई इंसान होगा वो अपनी वसीयत अपने बच्चों के नाम पर करके जाएगा, और यहाँ पर कैथलीन को भी अपनी वसीयत जो थी अपनी बेटी एंजेलो के नाम पर करके जानी थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि उसने अपनी तीन लाख अस्सी हज़ार डॉलर्स की एक वसीयत किसी और के नाम पर नहीं बल्कि डॉक्टर harold shipman के नाम पर करवा रखी थी। ये बात जब लोगों को पता चली तो उन्हें बहुत अटपटी लगी। अब अटपटी तो लगेगी ही कि भाई क्यों एक अच्छा भला इंसान अपनी प्रॉपर्टी को अपने बच्चों को ना देने की बजाय किसी अनजान डॉक्टर को देगा। और तुरंत एंजेला ने इस बात को लेकर पुलिस को कांटेक्ट किया, जिसके बाद उसका अंतिम संस्कार भी नहीं किया गया था। इससे पहले ही पुलिस ने उसकी ऑटोप्सी करवाने के आदेश दे दिए। उसकी ऑटोप्सी करवाई गई जिसमें सामने आया कि इसकी मौत बहुत ज़्यादा मॉर्फिन लेने की वजह से हुई है। जिसके बाद एक बार फिर से जांच एजेंसियों और पुलिस की टीम डॉक्टर हैरोल्ड के हॉस्पिटल पर पहुंची और अब यहां पर उन्होंने कैथलीन की भी फाइल को जांचा, जिसमें उसने अलग ही बीमारी लिखी हुई थी जो कि बीमारी कैथलीन के शरीर में थी ही नहीं। और यहीं से डॉक्टर्स को समझ आ गया कि ये डॉक्टर जो हैरोल्ड है वो अपने पेशेंट्स के रिकॉर्ड्स के साथ बहुत गंदे तरीके से छेड़छाड़ कर रहा है। जी हाँ, इसके बाद पुलिस ने कोर्ट से ये ऑर्डर लिया कि जिन जिन लोगों का डॉक्टर हेरोल्ड ने इलाज किया है और जो जो लोग मरे हैं उन लोगों की कब्रों को एक बार फिर से खोदा जाए और उनके सैंपल्स उन लिए जाए ताकि उनकी ऑटोप्सी करवाकर ये पता किया जा सके कि उनकी मौत हुई कैसे थी। सही आंकड़ों के हिसाब से डॉक्टर हेरोल्ड द्वारा मारे गए लोगों की पंद्रह सैंपल्स लिए गए थे और पंद्रह के पंद्रह के शरीर में पाया गया कि उनकी मौत मॉर्फिन से हुई थी। ये बात सुनकर कोई भी चौंका नहीं और तुरंत पुलिस ने ये चार्ज लगा दिए कि इस डॉक्टर ने पंद्रह हत्याएं तो की ही है और साथ में एक धोखाधड़ी भी की है जो कि कैथलीन के साथ की गई थी। और इसके बाद पंद्रह मौतों का आरोप लगते ही कोर्ट ने इससे आजीवन कारावास की सज़ा सुना दी, जिसके बाद इसके बयान सामने आए और फाइनली इसके बयान जो आए थे वो 2005 में आए थे। जी हाँ, सन 2005 में वो दुनिया के सामने आया और बोला कि उसे एग्जैक्ट तो याद नहीं पर 260 से ज़्यादा लोगों की उसने जान अभी तक ली है। जी हाँ, आप सोच कर देखिए, उसे खुद याद नहीं है कि उसने आज तक कितने मासूम लोगों को मौत के घाट उतारा था। खैर, वो बोलता 260 आया है, लेकिन आज भी लोग ये मानते हैं कि वो आदमी ज़रूर हज़ारों लोगों की मौत का कारण होगा। खैर, आपको इसके बारे में क्या लगता है मुझे ज़रूर बता दें। और पिछली वीडियो का शाउट आउट आर्यन को and comment pick me to get shout out in next video. आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में वो भी बता दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।